Guys, welcome to my channel, here is Parminder. आज हम बनाएंगे इस कॉटन लेस से बहुत ही सुंदर सा Neck design. तो ये आगे का शर्ट का हिस्सा है, तो इस पर हमें Neck design ड्रॉ करना है। तो सबसे पहले मैंने साढ़े सात इंच चौड़ाई में बुकरम को काट लिया है Neck design बनाने के लिए। तो अब इसकी नेक की हम चौड़ाई पहले रखेंगे। पाँच इंच मैंने ये नेक तैयार करना है। तो यहाँ मैंने पौने तीन इंच पर निशान लगाया है, क्योंकि जब हम लेस लगाएंगे तो थोड़ा आगे की तरफ अंदर की तरफ आ जाएगा Neck design. तो इस नेक की लंबाई मुझे साढ़े छः इंच तैयार करनी है, तो मैंने सात इंच पर निशान लगा लिया है। और अब इसका मैंने बॉक्स ड्रॉ कर लिया है। तो नीचे से इसकी जो एम्ब्रॉयडरी है वो चौरस है, तो वैसे ही हम सेम नीचे से Neck design का डिज़ाइन भी चौरस में ही रखेंगे थोड़ा सा। तो ऐसे मैंने इसको Neck design को ड्रॉ किया। अब इसको काट लेंगे हम। पीछे का जितना आप मार्जिन रखना चाहें उतना रखकर पीछे से भी बुकरम को काट लिया है। तो ये देखिए, ये हमारा बुकरम पर Neck design कट के तैयार हो चुका है। तो अब इसे हम कपड़े पर अटैच कर लेते हैं। साढ़े पाँच इंच पर निशान लगाया है, तो इस पर साढ़े पाँच इंच पर रखते हुए बुकरम को फटाफट से इसकी सिलाई लगा लेंगे। और सारी सिलाई लगाने के बाद पीछे से हम मार्जिन को रखते हुए थोड़ा-थोड़ा कपड़ा काट लेंगे और इसे ऐसे बुकरम की चारों तरफ फोल्ड कर लेंगे। तो ये हमने कपड़े पर भी अब अटैच कर लिया बुकरम को। अब इसका सेंटर करते हुए सेंटर में हम छोटा सा कट लगाकर निशान लगाएंगे और नीचे भी चौक की मदद से निशान लगा लेंगे, ताकि जब हम इसे अटैच करें तो हमें आसानी रहे सेंटर में रखकर जोड़ने में से। तो अब शर्ट के आगे वाले हिस्से पर इसे अटैच करते हैं। यहाँ पर भी हमने सेंटर किया है कपड़े का और उसके बाद दोनों तरफ पर निशान लगाकर और साइड से भी चेक कर लिया है कि इक्वल कपड़ा बच रहा है दोनों साइड से। तो अब यहाँ पर पिंस लगा के मैं इसे सेट कर रही हूँ। आप चाहे तो कच्चा भी कर सकते हैं अगर आप बिगनर्स हैं तो। साइड से चेक कर लिया है तो बिल्कुल एक समान आ रहा है कपड़ा। तो अब इसकी हम सिलाई कर देते हैं। तो बुकरम के साथ साथ बिल्कुल सिलाई करेंगे, उसके ऊपर सिलाई बिल्कुल भी नहीं आनी चाहिए बुकरम पर। अब इन पिंस निकाल दी हैं और एक्स्ट्रा कपड़ा काट दिया है सेंटर में से और उसके बाद छोटे-छोटे कट लगा दिए हैं। अब बुकरम को अंदर की तरफ फोल्ड कर देंगे हम और इसके बाद ऊपर हम एक सिलाई लगा देंगे ताकि अच्छी सी फिनिशिंग आ जाए और अच्छी तरह से जो Neck design है वो भी पक्का हो जाए और इसके कोई उधड़ने का चांस ही ना रहे। तो चलिए अब हम ये लेस लगा लेते हैं। ये कॉटन की लेस मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाती है और ऐसे लगता है जैसे हमने नेक पर मोती लगाए हों, बिल्कुल वैसे ही इसकी लुक आती है जब ये बन के तैयार हो जाता है। तो अब इसको हम इस बुकरम के नेक के नीचे ऐसे रखते हुए ऊपर से सिलाई लगा देंगे लेस को हमें खींचना बिल्कुल भी नहीं है, हल्के हाथ से लगाना है। और सेंटर जहाँ पर चाहे तो आप काट सकते हैं, वरना चाहे ऐसे ही इसको फोल्ड कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर काट कर छोटे-छोटे पीस यहाँ पर ऐसे लगा ली है लेस को। बहुत ही सुंदर सा ये Neck design बन के तैयार हो जाता है ये लेस लगाने से, और देखने में बहुत ही अच्छा भी लगता है जब हम पहनते हैं तो। तो लीजिए, ये हमने लेस लगाकर Neck design को तैयार कर लिया है। अब सेंटर करते हुए अगर ऊपर से कोई कपड़ा बढ़ रहा है या लेस, उसको काट देंगे। तो देखिए ये कितना सुंदर सा Neck design हमारा लेस के साथ बनके तैयार हो चुका है। बिल्कुल ऐसे लगता है जैसे हमने मोती लगाए हों। सो आई होप आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा और इसे आप अपने फ्रेंड के साथ भी ज़रूर शेयर करेंगे। Thanks for watching and subscribe my channel and press the bell icon for more and more videos. Thank you.